यह वीजा मिलने के बाद क्या गारंटी है कि आप जो है यूए से चले जाएंगे वह से लोग जो है फेक डोकुमेंट जो है दे कर वीजा तो ले लेते हैं फिर उसके बाद जो है कितनी प्रॉब्लम हो सकती हैं वो जो है हम आपको स्क्रीन के उपर दिखाते हैं जी कुछ लो लोग जो है वीजा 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 करते हैं तो सर जी बिलफर्द आपको जो है वीजा मिल गया उसके बाद जो है गोर्मेंट क्या कहती है बिलफर्द आप यूए से जा रहे हैं तो आपको गोर्मेंट क्या कहती है वीजा मिलने के बाद क्या गरंटी है कि आप जो है यूए नहीं दी जाती है किसी भी सेक्यूरिटी परपस की वैस है या वो उनको लगता है कि आप जो है गलत इंफॉमिशन आपने सब्मिट की है और आप जो उस परपस के लिए यहां पर नहीं आए है तो चलिए मैं आपको स्क्रीन के ओपर दिखाता हूं कि इनकी जो है अपनी जो है देकर वीजा तो ले लेते हैं फिर उसके बाद जो है कितनी प्रॉब्लम हो सकती है वो जो हम आपको स्क्रीन के ओपर दिखाते हैं चलिए आईए देखते हैं स्क्रीन के ओपर तो यह देखिए गाईज यह जो है इनका ऑफिशल पेज है आप ट्रेवल डॉट दा यूएस करेक्ट सम्मन इस असकिंग दिस कोईशन सो यहां पर देखिए क्या आंसर कर रहे हैं वीजा ड़स नोट गारंटी इंटरिंग इंटो दा यूनाइट इस्टेट वीजा जो है गारंटी नहीं है कि वह आपको जो है यूज से के अंदर इंटरी देंगे क्या वा होम लेंड सेकुरिटी यूस कस्टम और प्रोटेक्शन CBP इमिगरेशन इंस्पेक्टर अथराईज ओर डिनायज एडमिशन टू दा यूनाइटीड सेट तो यहां पर जो है सर जी जो immigration inspector जो होम लेंड का जो बंदा वहां बैठा होता है जो immigration officer होता है वो जो है decide करता है आपको judge करता है क्योंकि आप जब यहां से जाते हैं अगर किसी ने बाई ने travel किया है जिसने नहीं भी travel किया है जब आप airport पे जाएंगे तो USA जब जाते हैं तो आपका जो है first time अगरा बिलफद आप travel कर रहे हैं तो आपको जो है एक side में लेके जाते हैं उनका cabin होता है कुछ detention room भी होता है और एक चोटा room भी dark room बना हुआ होता है लेकि नॉर्मली मतलब है कि वहीं table लगी होती है वहां पर जो है आप से question answer करते हैं कि आप जो है किस लि क्यों आए हैं कहां रुकेंगे आपके पास return ticket है नहीं है आपके पास hotel reservation है या नहीं है यह सारे question answer जो है वह immigration officer आप से करता है उसके बाद जो है आपको वह allow करता है या फिर deny भी कर सकता है यह चीज़ें जो है हमको जहन में रखनी जरूरी है क्योंकि बास जोगात यह होता ह कर जो है वह apply तो कर देता है तो visa आपका आजाता है लेकिन जब आपको question here होता है जो live आपके सामने जब immigration officer आप से पूछता है तो आपके question answer जो है कुछ और होते हैं या पिर आप confident नहीं होते तो इस वाय से जो है आपका visa भी जो है reject हो सकता है इसके लावा एक चीज और दे website के ओपर ले जाएगा यहां आप जाकर देखते हैं यहां पर देखिए गाइस क्योंकि अभी USA जब आप जाएंगे आप बिलफर्द चले भी जाते हैं और एक सक्सिस हो जाते हैं और USA के अंदर आप land कर जाते हैं तो आजकल जो है USA के अंदर जो passport है उसके उपर entry stamp नहीं ल इनकी जो website है उसके लिए मैंने अलग से एक वीडियो डाली हुई है उसके ओपर आप जाएंगे जैसे ही आप entry करते हैं तो सबसे पहले आपने hotel में rest waste करने के बाद next day आपको जो यह चेक करना है आई 94 के उस पे जाकर आपको चेक करना है कि आपको जो allow किया गया USA के अंदर कितने दिन तक जो है आप यहाँ पर stay कर सकते हैं क्योंकि वीजा तो आपका valid है 5 साल या 10 साल लेकिन वहाँ पर USA के अंदर entry आपको कितने दिन के लिए मिली है बाद वकर नॉर्मली तो 6 महीने के लिए होती है लेकिन बाद वकर 3 महीने भी होती है बाद वकर 90 दिन भी होती ह तो आई 94 आपने लाजिम चेक करना है ताकि आपको यह पता चल सके कि आपको जो है कितने दिन का यहाँ stay मिला है ताकि उससे पहले पहले आप तो या तो पिर stay अपना जो है application दे कर extend करें या पिर आप exit करें वहाँ से तो गाइज यह जो है चोटी सी information थी होप आपको जो है अच्छी लगी होगी तो चैनल को जो है like कर दीजिए subscribe कर दीए और अगर कोई question है तो वह comments में आप ज़रूर लिख्या कीजिए मैं immediately जो है आपको उसका reply करूँगा तो दीजिए हैदर कैतरी को इजाजत अलाफीस